नमस्कार, मैं सूरज कुमार और आप देख रहे हैं Pal Pal. नवजात बच्ची की हत्या के बाद शव को दफनाने का दंपति पर लगा आरोप। चौपटा खंड के गावं कैरांवाली की है घटना। बाल संरक्षण विभाग व चाइल्ड हेल्पलाइन को मिली गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने की कार्रवाई। ड्यूटी मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में शव को निकाला बाहर। पोस्टमार्टम के लिए शव को भेजा अग्रोहा मेडिकल कॉलेज। जिला बाल संरक्षण अधिकारी ने दी पूरे मामले की जानकारी। उन्होंने बताया कि रिपोर्ट के आधार पर पुलिस करेगी कार्रवाई। आप देख रहे हैं सिरसा से अमर सिंह जानी की ये रिपोर्ट। आपको बता दें कि खंड चौपटा के गावं कैरांवाली निवासी एक दम्पति पर एक सात दिवसीय नवजात बच्ची की हत्या के बाद में उसके शव को दफ़नाने का आरोप लगा है। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर ड्यूटी मजिस्ट्रेट के नेतृत्व में गांव के शमशान घाट में पहुंचकर बच्ची के शव को बाहर निकाला और कपड़े में लपेटकर उसे नागरिक अस्पताल में पोस्टमार्टम के लिए पहुंचा दिया। नागरिक अस्पताल प्रशासन ने नवजात बच्ची के शव का पोस्टमार्टम के लिए अग्रोहा मेडिकल भेजा है। अब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के बाद ही पता चल पाएगा कि बच्ची की मौत का कारण क्या है। वहीं बाल संरक्षण अधिकारी गुरप्रीत कौर ने बताया कि उनके विभाग व चाइल्ड लाइन को एक गुप्त सूचना मिली थी कि गावं कैरांवाली में नरेश नामक व्यक्ति के घर में एक बच्ची ने जन्म लिया है। उसके परिवार ने चौदह जुलाई को बेटे की चाहत में सात दिन की बच्ची को मारकर शमशान घाट में दफना दिया। उन्होंने बताया कि नरेश ने पहले दो बेटियां हैं, अब एक और बेटी हो गई और उसकी हत्या कर दी गई। जिला बाल संरक्षण अधिकारी ने बताया कि सूचना के आधार पर पुलिस को सूचित किया गया और पुलिस ने कार्रवाई करते हुए ड्यूटी मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में दफनाए गए शव को बाहर निकाल करके शमशान घाट के बाहर ले आए और पोस्टमार्टम के लिए नागरिक अस्पताल पहुंचाया। उसके बाद शव को अब अग्रोहा मेडिकल कॉलेज भेजा गया ताकि पोस्टमार्टम के बाद में नवजात की हत्या के कारणों का खुलासा हो सके। उन्होंने बताया कि पोस्टमार्टम के बाद आगामी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। साथ ही उन्होंने बताया कि आरोपी दंपति ने कहा है कि उन पर लगाए गए तमाम आरोप बेबुनियाद हैं, कोई रंजिश निकालने के लिए ऐसा अन्याय कर रहा है। बहरहाल पूरे मामले की पुलिस जांच कर रही है। जांच के बाद ही पता लग पाएगा कि आखिर बच्ची की हत्या हुई है या कुदरती तौर पे बच्ची की मृत्यु हुई है। आप देख रहे हैं Pal Pal की ये खास रिपोर्ट।
इसमें हमारे पास एक गुप्त सूचना आई थी नाइट को कि आ, कोई बच्ची है, उस बच्ची को पैदा होते ही उस बाप ने आ, उस बच्ची के बच्ची थी इसलिए उस बच्ची को मार दिया है और उसको दफना भी दिया। तो जैसे ही हमें ये सूचना मिली तुरंत हमने पुलिस के साथ कोऑर्डिनेट करके तो अब उस बच्ची की जो लाश थी उसको निकलवा लिया और उस बच्चे के लिए फिर उसका पोस्टमार्टम अभी करवा रहे हैं। जैसे ही हमारे पास खबर आती है कि एक बच्चे की नेचुरल डेथ है या अननेचुरल है, तो साबित होने के बाद फिर उसके ऊपर एक्शन लिया जाए।